Instagram में यह find new potential customers का मतलब क्या होता है सारी चीजे इस वीडियो में बताने वाला हूँ वीडियो informative लगे तो प्लीज यार comment वाउस को ज़रूर लिखना informative वीडियो वीडियो को एक like कर देना जब भी हम अपनी profile पर आते हैं यहाँ पर हमें professional dashboard का option दिखते है और जब भी यहाँ पर हम click करते है यहाँ ठीक सामने हमें यह option दिखाई देता है find new potential customers so Instagram इसके बारे में क्या कहता है यहाँ पर हम देख सकते है learn how to start conversation with people who are interested in your business Instagram यहाँ पर कह रहा है interested है यानि आपका कोई business page है या किसी भी type का page है जिसमें आप customers को find कर रहे है then यहाँ पर Instagram आपके लिए एक solution बता रहा है अगर यहाँ पर हम click करते है then Instagram हमें क्या solution बताता है यहाँ पर लिखा हुआ है choose the more message goal when you boost a post यहाँ पर Instagram कहा रहा है तो यहाँ पर आप देख सकते है create your ad in minutes किस तरीके से आप ad को run कर सकते हो सारा procedure यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा और किस तरीके से आप अपने ads के results को check कर सकते है यह भी सारी चीज़ें यहाँ पर बताए हुई है और इसके अलावा इन्होंने बताया कि दूसरों के ads से कैसे inspired होना है किस तरीके से उनकी ads से idea लेना है और अपनी customers को generate करना है and last में इन्होंने एक option दिया हुआ create messaging ad जब आप यहाँ पर click करोगे यहाँ से आप message ad को run कर सकते हो इस option का मतलब सिर्फ इतना ही है आप instagram message ad को run करो और customers को gain करो add run करना नहीं आता तो इस वीडियो को देख सकते हो और यह वीडियो informative लगी हो तो comment box पर ज़रूर लिखो informative वीडियो वीडियो को एक like करो चैनल को नहीं हो तो चैनल को subscribe करतो bell icon को press करतो मिलते आप से नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए बाबाई जाहिना and stay tuned